अजयपाल का मंदिर चवुदा जन्वरी मगर संकरांती के उपलक्ष पे यहां लाखों की तादात में भक्तगण आते हैं और यहां भक्तों का जथा लगता है आज देखी यहां लाखों की तादात में मेला लगा हुआ है यह यहां तालाब है लोग यहां इसनान करके फिर मंदर में प्रवेश करते हैं पूरे अजयपाल के किले में आज लाखों की तादात में भक्त गण और उनके जैकारे अजयपाल बाबा की जै और रामधुन चलती हुई संगीत में लोग भक्ते गाते हुए यहां पे और देखिए भक्त दर्सन करके अपने घर को प्रस्थान कर रहे हैं जा रहे हैं और आगे कही रामधुन धोलक मजीरे के साथ बिलकुल भक्त गणों की भक्ते चलती हुई अजयपाल बाबा के लिए महादेव बाबा के लिए यहां बताते हैं कि अजयपाल बाबा पुराने समय में बहुत बड़े तांत्रिक थे लोग यहां से छोटे-छोटे पत्थर भी अपनी गवसाला में रखने के लिए ले जाते हैं ले जाते हैं जिससे जानवर बिमार नहीं होते और जापाल बाबा की भक्त गाते हुए भक्त गण जोगी लाखों की तादात में ये देखिए अपना मनो रंजन करते हुए बला जापाल बाबा की ये भक्त गण सभी अपने घरों प्रस्थान कर रहे हैं अजापाल बाबा की दर्चन करके आ रहे हैं और ये सभी साम होने पर अपने घर के और रवाना होते हुए ढलता हुआ सूरज लोग बताते हैं कि इस भासा को पढ़ने से ये खजाना है एक प्रकार का जो इसे पढ़नेगा और ये ताला बना है और ये चाबी ये खुल जाएगा इस भासा में केवल नील कंठ वस समझ में आता है जो कि ये लिखा है नील कंठ और इस भासा को दूर दूर से पढ़ने लोग आए लेकिन आज तक कोई सफर नहीं हो पाया ये अज़े पार बाबा की महिमा है ते वाल इसमें नील कंठ वस समझ में आता है ये अज़े पार बाबा का प्रतम दौर है सभी भक्त गण अपने घर को प्रस्थान कर रहे हैं ये देखे कितना लाखों में भक्त है जत्ता लगा हुआ है आँ भक्तों का देखिए हाँ पर अज़े पार बाबा की है भक्तों में उस्था है हमारे प्रसासनिक अधिकारी ऐसाई जोगी विवस्था बनाते हुए दोनों तरफ अपनी नजर डाले हुए है और उनके साथ ही गड़ कुछ चैकिंग चल लए है याप लुटि कुछ हो गया है